स्टार्ट। हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर शेरनी उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप थंबनेल में देख रहे हो कि इजराइल हमास संघर्ष जारी है दोस्तों वर्तमान में, और इसके अलावा B-52 जो है उसकी एंट्री हो चुकी है। अब ये क्या है, क्यों मैं इसको बोल रहा हूं कि ये अमेरिका का सबसे पावरफुल आपके बॉम्बर है। बॉम्बर क्या होता है, कहां इसका यूज होता है, अब तक कितनी बार इसका यूज हो चुका है, कहां कहां इसने तबाही मचाई है, इसकी क्या खास विशेषता है, इसके क्या फीचर्स है, सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूं। यह वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण इस दृष्टि से होने वाला है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करते हैं दोस्तों 7 अक्टूबर 2023 दोस्तों तारीख थी आपके सुकोत दोस्तों फेस्टिवल इजराइल में मन बड़ा तो धूमधाम से फेस्टिवल बनाया जा रहा था आपके लाइट म्यूजिक डांस फेस्टिवल। सो यहूदी धर्म का सो फेस्टिवल है आपके, जिसका नाम सुकोत था। 7 अक्टूबर की जो तारीख थी, इसका दोस्तों अंतिम दिन था उस दिन, और दोस्तों उसी दिन आपके सो आपके जो हमास है उसने इसके ऊपर इजराइल के ऊपर अटैक कर दिया, और वो ये इजराइल हमास संघर्ष जो है उसकी शुरुआत हो जाती है। फिर दोस्तों इसके बाद दोस्तों इजराइल और हमास की जो लोकेशन है वो आपके तो सामने दिखाई दे रही है। यहां दोस्तों भूमध्य सागर आपको दिखाई दे रहा है, इधर दोस्तों आपको सीरिया, जॉर्डन, इजिप्त आपको दिखाई देंगे, यहां दोस्तों ऊपर लेबनान आपको दिखाई देगा। इसके बीच दोस्तों यहां दोस्तों आपके ये जो है दोस्तों इजराइल है, जिसमें आपके दो स्थान दोस्तों वेस्टर्न बैंक और गाजा पट्टी जो है ये दोस्तों फिलिस्तीन के हाथ में है। दोस्तों गाजा पट्टी दोस्तों यही दोस्तों आपके हमास जो ग्रुप है वो रह रहा है, और यही दोस्तों वर्तमान में आपके संघर्ष जारी है आपके, यही दोस्तों आपके इजराइल अटैक कर रहा है आपके। सो गाजा पट्टी दोस्तों वही स्थान है जहां पर आपके हमास जो संगठन है वो रहता है, जिसे आप आतंकवादी संगठन के रूप में जानते हैं। अब दोस्तों गाजा पट्टी के बारे में, गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक सो विवाद जो स्टार्ट हुआ था, आप दोस्तों जानते हो भली भांति जेरूसलम जो स्थान है सो इसके लिए विवाद स्टार्ट हुआ था, क्योंकि दोस्तों ये यहूदी धर्म और आपके इस्लाम धर्म दोनों के अंदर बड़ा पवित्र स्थान है, ये आप भली भांति जानते हैं, ठीक है। अब सो गाजा पट्टी दोस्तों इसके बारे में कुछ बातें ये हैं कि गाजा पट्टी इजराइल, मिस्र और भूमध्य सागर के बीच बसा एक छोटा सा क्षेत्र है, जिसे दुनिया के सबसे घनी आबादी वाले क्षेत्रों में भी जाना जाता है। आतंकी इस्लामी फिलिस्तीन संगठन हमास गाजा से ही इजराइल पर हमले कर रहा है। गाजा पट्टी लगभग 10 किलोमीटर चौड़ा और 41 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में है। मतलब दोस्तों केवल दोस्तों इतना सा क्षेत्र है गाजा पट्टी, वहां दोस्तों आपके डेंसिटी बहुत आपके हाई है, और दोस्तों वहां हमास संगठन रहता है, और वही दोस्तों वहां से आपके अटैक कर रहा है इजराइल के ऊपर, और दोस्तों इजराइल दोस्तों वहीं से आपके गाजा आपके स्ट्रिप के ऊपर अटैक करने में लगा हुआ है। जैसा कि आप पिछले 3-4 दिनों में आप देख रहे होंगे, सभी जगह आपको यही न्यूज दिखाई दे रही है, इजराइल हमास संघर्ष जो है। सो गाजा पट्टी दोस्तों आपके इतना सा क्षेत्र है, लेकिन दोस्तों यहां दोस्तों अभी दोस्तों हाल ही में हमास ने 7 तारीख को दोस्तों लगभग आपके 5000 से अधिक रॉकेट एक साथ दोस्तों इजराइल के ऊपर अटैक किए थे, और ये इजराइल आपके हमास संघर्ष जो है वो स्टार्ट हुआ। हमास ने दोस्तों इस आपके संघर्ष का जो नाम दिया है उसका नाम है अल अक्सा स्टॉर्म। दोस्तों अल अक्सा दोस्तों आपके अल अक्सा आप जानते हो मस्जिद है दोस्तों आपके, जो कि जेरूसलम के अंदर स्थित है, बड़ा सो पवित्र स्थान इस्लाम के लिए है। वहां दोस्तों कुछ सालों पहले आपके इजराइल ने आपके सो वहां अटैक किया, सो इजराइल दोस्तों वहां पर आपके गतिविधियां करता रहता है और आपके अल अक्सा मस्जिद था वो आपके मस्जिद है और आपके हमास ने इसका नाम जो है अल अक्सा स्टॉर्म दिया था, ये आप भली भांति जानते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों इजराइल दोस्तों उसने इसका नाम जो है आयरन शॉट दिया है। तो जो हमास अटैक कर रहा है उसने उसका नाम आपके ये अल अक्सा स्टॉर्म दिया, बाकी दोस्तों जो आपके इजराइल अटैक कर रहा है उसने उसका नाम जो है वो आयरन स्वॉर्ड दिया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। खुद दोस्तों वहां दोस्तों जो पीएम है हमारे इजराइल के जो पीएम साहब हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने खुद कहा है कि वी आर एट वॉर, हम जो है इस समय युद्ध के अंदर है। Israel prime minister Benjamin Netanyahu made this statement following attacks from Palestine fighters on Israel. ऐसा उन्होंने खुद घोषणा की है कि इजराइल दोस्तों वर्तमान में आपके कहां पर वॉर के अंदर आपके, और दोस्तों हमास और इजराइल से आपके संघर्ष दोस्तों इतना खतरनाक संघर्ष है कि इसमें गाजा पट्टी का सर्वनाश होने वाला है। फिर से सुन लीजिए, गाजा पट्टी का इसमें बहुत अधिक विनाश होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इजराइल दोस्तों जो आपके जो अटैक होने वाला है वो दोस्तों ये नहीं देखने वाला कि जो आपके नीचे जो लोग रह रहे हैं वो फिलिस्तीन के लोग हैं, सो आपके निर्दोष लोग हैं, दोस्तों हमास के लोग हैं, कौन दोषी होगा कौन निर्दोष होगा ये तय नहीं होने वाला। युद्ध में दोस्तों नुकसान जो है वो हर तरफ से होता है, आर्थिक नुकसान दोस्तों होता है, बाकी दोस्तों आपके जान और माल की हानि होती है, सारी हानियां जो है वो युद्ध के अंदर होती है, ठीक है। अब दोस्तों इजराइल दोस्तों आपके इजराइल आपके इसके बाद दोस्तों एक सिस्टम है जिसका नाम है आयरन डोम आपके शील्ड, आयरन डोम आपके सिस्टम बोलते हैं इसको। ये आपने भली भांति बहुत स्थानों पर देखा होगा। मतलब दोस्तों दुश्मन देश दोस्तों अगर अटैक करता है तो इनके पास दोस्तों शील्ड की तरह दोस्तों आपके आपके सिस्टम है उसको बोलते हैं आयरन आपके आयरन आपके इसे बोलते हैं आयरन डोम शील्ड, ठीक है। ये तो सिस्टम दोस्तों इस प्रकार होता है कि आपके कोई भी दोस्तों अटैक होता है ये इसे बचा लेता है। लेकिन दोस्तों हमास ने 5000 आपके रॉकेट एक साथ दोस्तों अटैक किए थे, इसलिए दोस्तों ये सिस्टम भी फेल हो गया। पर दोस्तों अब दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमास जो अटैक कर रहा है उसमें दोस्तों अधिकांश जो अटैक है वो फेल हो रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इजराइल का जो आयरन डोम सिस्टम है वो उन्हें हवा में नष्ट कर रहा है, ठीक है। यहां देखिए सो एनिमी सो एनिमी सो आपके दुश्मन का रॉकेट यहां से लॉन्च होता है, ठीक है। फिर दोस्तों इजराइल दोस्तों जो आपके आयरन डोम सिस्टम उसका जो रडार सिस्टम है वो उसे डिटेक्ट कर लेता है कि कहां से ये आपके लॉन्च हो रहा है और ये कहां पहुंचने वाला है, ठीक है। थर्ड दोस्तों control system estimate impact point, इसका जो इंपैक्ट पॉइंट होने वाला है, कहां ये गिरने वाला है, उसको आपके कंट्रोल सिस्टम एस्टिमेट कर लेता है। यहां दोस्तों आपके दुश्मन का आपके दुश्मन की जो आपके मिसाइल है, आपके जो रॉकेट है उसका लॉन्च हुआ। इसने दोस्तों इसको रडार ने ये डिटेक्ट कर लिया कि कोई आपके कोई मिसाइल रॉकेट जो है दुश्मन का आ रहा है, ठीक है। फिर दोस्तों कंट्रोल सिस्टम एस्टिमेट इसका इंपैक्ट पॉइंट, इसका क्या इंपैक्ट पॉइंट होने वाला है वो कंट्रोल सिस्टम एस्टिमेट करता है। और फिर दोस्तों launcher fires missile to intercept, सबसे पहले दोस्तों उस मिसाइल को ये समाप्त करते हैं और फिर दोस्तों जहाँ से दोस्तों मिसाइल आई है उस स्थान पर भी ये बमबारी करते हैं। तो missile exploded near rockets destroying, इसको डिस्ट्रॉय कर देता है यहाँ पर। यह है आयरन डोम सिस्टम, जिससे आपके जो शहर जो है इजराइल जो देश है वो बच जाता है आपके ये आयरन डोम सिस्टम। लेकिन दोस्तों इतना दोस्तों अधिक अटैक हुआ कि डिटेक्ट कर नहीं पाया इतने सारी आपके मिसाइल रॉकेट्स को, और अंत में दोस्तों वो कुछ आपके मिसाइल रॉकेट्स जो हैं वो इजराइल पर गिर गई, ये आप भली भांति जानते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों अभी दोस्तों इजराइल जो आपके रक्षा मंत्री हैं उन्होंने कहा है कि इजराइल रक्षा मंत्री ने दिया गाजा की पूर्ण घेराबंदी का आदेश, आप तो वहाँ बिजली, भोजन, ईंधन जो है उसकी आपूर्ति बंद कर दिया। आपने सब वीडियो देखी होंगी जहाँ दोस्तों इजराइल दोस्तों लाइट नहीं और बारिश वहाँ पर हो रही है, जो आपके जो सॉरी आपके जो हमास जहाँ गाजा पट्टी आपके स्थान है वहाँ सो लाइट भी नहीं है और वहाँ सो बारिश हो रही है, वहाँ की बिजली, वहाँ का आपके सो पानी, सब सप्लाई जो है आपके इजराइल ने बंद कर दिया, ठीक है। तो पूर्ण घेराबंदी का आदेश दे दिया। इससे दोस्तों गाजा पट्टी में क्यों कह रहा हूँ आपसे, सो गाजा पट्टी दोस्तों इस बार बुरी तरह प्रभावित होने वाली है और दोस्तों इजराइल दोस्तों इस बार अंत तक आपके वार करेगा गाजा पट्टी पर, क्योंकि दोस्तों इस बार दोस्तों हमास ने शुरुआत की दोस्तों आपकी इतनी भयानक शुरुआत की और सबसे तो बड़ी बात की इजराइल का फेस्टिवल चल रहा है उस दिन आपके हमास ने शुरुआत की है। इजराइल दोस्तों आपके बहुत बुरी तरीके से गाजा पट्टी और हमास का सर्वनाश करने वाला, ये तय हो चुका है कि इजराइल दोस्तों नहीं रुकने वाला, अब जो है गाजा पट्टी का सर्वनाश होने वाला है। यहाँ आपके जो बिजली है, भोजन है, जो ईंधन है उसकी आपूर्ति बंद कर दी है। Israel orders complete siege on Gaza to cut off power, food and fuel supply. इसको कमर तोड़ने वाली बात दोस्तों ये होती है, अगर दोस्तों आप किसी राष्ट्र की कमर तोड़ना चाहते हो तो वहाँ की फूड, आपके वाटर, इलेक्ट्रिसिटी जो है उसकी सप्लाई रोक दीजिए। वहाँ दोस्तों रहने वाले जो लोग हैं वो आपके वो खुद दोस्तों विद्रोही टाइप हो जाएँगे अपनी सरकार, अपने लोगों के प्रति जो है। वही काम इजराइल ने यहाँ पर कर दिया है कि यहाँ की जो मेन जो आपके आधारभूत जो चीजें हैं उनकी सप्लाई इजराइल ने कट कर दी है, ठीक है। अभी दोस्तों एक खबर दोस्तों आ रही है कि अभी दोस्तों हाल ही में खबर आ रही है कि इजराइल हमास संघर्ष में B-52 जो बॉम्बर है उसकी एंट्री हो रही है। ये फोटो दोस्तों आपके सामने आपको लग रहा होगा कि सामान्य सो फोटो है, ये सो सामान्य सो आपके बम बरसाने वाला नहीं है दोस्तों, ये आपके अमेरिका का सबसे पावरफुल, अमेरिका का सबसे पावरफुल दोस्तों बॉम्बर विमान आपके सामने, जिसका नाम है B-52। अगर दोस्तों इसकी बात करूँ मैं आपके देखिएगा B-52 आपसे इसका नाम हो गया बॉम्बर है, अमेरिका का सबसे पावरफुल बम बरसक है। 1955 से दोस्तों अमेरिका में ये कार्य कर रहा है। Subsonic long range jet powered bomber, ये सबसोनिक इसकी तो आपके जो इसकी स्पीड आपके वो सबसोनिक स्पीड है।
एक मैक्स से कम इसकी स्पीड है। लॉन्ग रेस और लंबी दूरी तक उड़ान भरने में सक्षम है। लंबी दूरी तक अटैक करने में, कॉम्बैट करने में सक्षम है आपके। Subsonic long range jet powered bomber है। बोइंग कंपनी ने इसको तैयार किया दोस्तों आपके। 2.21 लाख किलोग्राम वज़न लेकर उड़ने में सक्षम है। इसका सो पावर दोस्तों देखिए आप, मतलब लगभग दोस्तों आपके लगभग दोस्तों सवा दो सवा दो लाख आपके किलोग्राम वज़न इतना लेने में सक्षम आपके, इसको लेकर ये उड़ सकता है दोस्तों। और बत्तीस हज़ार किलो, किलोग्राम वज़न के जो बम है उसको अपने साथ में रख सकता है। इसकी अधिकतम स्पीड 1050 किलोमीटर पर आवर है। आठ टर्बो आठ टर्बोजेट इंजन है सो पाँच लोग चाहिए इसको उड़ाने के लिए। आठ इंजन इसमें लगे हुए हैं। बहुत दोस्तों अधिक पावरफुल ये क्या सो पावरफुल दोस्तों बॉम्बर होने वाला है, बम बरसाने वाला होने वाला ये। तो आठ टर्बोजेट इंजन और आपके पाँच दोस्तों इसमें आपके लोग चाहिए उड़ाने के लिए। इसकी जो क्षमता है बत्तीस हज़ार किलोग्राम वज़न को ले जाने की क्षमता, बम जो है उसको ले जाने की क्षमता इसके अंदर आपके कॉम्बैट सो इसकी सो लड़ाई सो रेंज जो है वो चौदह हज़ार दो सौ किलोमीटर इसकी लड़ाई की रेंज होती है। पाँच लोग उसको उड़ाने के लिए चाहिए। एक सौ उनसठ मीटर, एक सौ उनसठ फीट लंबा है, एक सौ पचासी फीट आपके सो विंग्स है इसके। एक बार में सोलह हज़ार किलोमीटर की उड़ान ही भर सकता है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये सो आपके ये चेक करता है कि कहां कहां रॉकेट है, कहां का सो मिसाइल है, दुश्मन के रॉकेट कहां है, दुश्मन के सो मिसाइल कहां है आपके, इसकी जानकारी ये प्राप्त करता है। सेकंड दोस्तों उस स्थान पर अटैक करता है। और थर्ड दोस्तों ये बताता है अपनी सेना को भी भाई आपको इनसे बचना है। तो पहला जानकारी आपके सर्विलांस करना इसका काम सेकंड दोस्तों सर्विलांस पहला काम इसका, सेकंड दोस्तों आपके इसका काम है अटैक करना इसका काम है, थर्ड दोस्तों डिफेंस करना इसका काम है। तीनों काम जो है जानकारी, अटैक, डिफेंस, ये तीनों काम करता है कौन आपके सो ये B-52 बॉम्बर है। बहुत दोस्तों पावरफुल बॉम्बर है सो आपके B-52 आपके। अभी दोस्तों ऐसी खबर है कि अमेरिका ने सो अमेरिका का आपके अमेरिका ने इसको इजराइल को भेज दिया है, इसकी एंट्री होने वाली वहाँ पर। और सो हमास को पूर्ण सर्वनाश करने जो है, हमास का सर्वनाश करना जो है इजराइल का उद्देश्य है। और सो इजराइल दोस्तों, इजराइल का खास जो दोस्त है वो अमेरिका आप जानते हैं, क्योंकि दोस्तों वहाँ अमेरिका दोस्तों लोग जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में पावरफुल दोस्तों आपके लोग अमेरिका के अंदर यहूदी धर्म के लोग हैं, इसलिए आपके अमेरिका खुलकर सपोर्ट कर रहा है इजराइल का। और B-52 जो है उसकी एंट्री होने जा रही है इजराइल हमास संघर्ष के अंदर। इससे पहले दोस्तों इसने आपके मैं कुछ आपको उदाहरण दे रहा हूं कितना पावरफुल ये बॉम्बर होने वाला है। B-52 हमले ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थे आपके। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म आपके 1991 में चलाया गया था। 16 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को शुरू होकर B-52 जी की एक उड़ान सो आपके वायुसेना बेस आपके लुइसियाना से उड़ान भरी, रास्ते में हवा में ईंधन भरा, इराक में लक्ष्यों पर हमला किया और घर लौट आई। 35 घंटे की यात्रा और 14,000 मील की यात्रा इसने सबसे लंबी दूरी के लड़ाकू मिशन का रिकॉर्ड बनाया। सोचो तो ये मतलब सुबह आपकी उड़ा और रात को वापस आ गया तबाह करके। सोचिए कितना पावरफुल दोस्तों होने वाला है कि सुबह उड़ा, सुबह दोस्तों उड़ा और घर भी वापस लौट कर आ गया शाम को।
और आपके पैंतीस घंटों, सौ पैंतीस घंटों की यात्रा इसने की आपके, और चौदह हज़ार मील जो है आपके ये आपसे इतनी यात्रा इसके द्वारा की गई है। ये इसका एक आपके उदाहरण है आपके। बाकी दोस्तों आप सभी जानते होंगे अमेरिका वियतनाम संघर्ष सबसे महत्वपूर्ण आपके दर्द वाली घटना थी आपके अमेरिका वियतनाम संघर्ष, जो कि दोस्तों जिसको आप सभी तो आपके भली भांति इस आपके इसे लाइनर बैक, इस आपके सो लाइन बैक का सेकंड नाम से जानते हैं इस ऑपरेशन को। इसमें भी दोस्तों इसका खूब यूज़ किया गया था आपके 1212 दिनों में 730 इसने उड़ानें भरी थी इसके अंदर आपके ऑपरेशन लाइन बेकर इसका नाम था। और सो अमेरिका ने भीषण दोस्तों हमले किए किसके ऊपर, आपके वियतनाम के ऊपर थे। उत्तरी वियतनाम पर देखिए 2000 टन बम गिराए थे 12 दिनों के अंदर उत्तरी वियतनाम पर 2000 टन बम गिराए किसने आपके बी फिफ्टी। एक के बाद दोस्तों एक बम फेंकता है, क्योंकि इसकी पावर दोस्तों इसकी कैपेसिटी बहुत अधिक है, सो पावर दोस्तों बहुत अधिक है, इसकी दोस्तों स्पीड अच्छी है, इसकी क्षमता दोस्तों अच्छी है। पाँच आठ दोस्तों इंजन लगे हुए हैं इसके अंदर आपके, उसको बत्तीस हजार किलोग्राम दोस्तों वजन जो है बम का वजन उठाने में सक्षम ही होने वाला है। तो, तो तबाह, एक शहर को तबाह करने के लिए, एक देश को तबाह करने के लिए B-52 अकेला ही काफी होगा। सोचे दोस्तों गाजा पट्टी दोस्तों इतना सा स्थान है, छोटा सा स्थान है, डेंसिटी दोस्तों बहुत अधिक वहां पर है, तो हमास का सर्वनाश होने की तैयारी जो है, अगर B-52 आपके अटैक करने लग गया तो हमास का सर्वनाश जो है वो तय होगा वहां पर। क्रिसमस बम विस्फोट का नाम जो है अमेरिका ने सो लाइन सो लाइन बेकर जो सेकंड था आपके जो वियतनाम में चला था, उसी को दोस्तों आपके अमेरिका ने क्रिसमस बम विस्फोट का नाम दिया था। बारह दिन की ये लड़ाई थी आपके, जिसमें इसने लगातार बमबारी की आपके वहां पर, और दोस्तों 2000 टन से अधिक जो बम है वहां पर गिराए थे। ये अभी यहां पर पहुंचा है। तो B-52 क्या है आपको ध्यान रखना, सो कहां का ये पावरफुल आपके सो बॉम्बर है आपके, कहां कहां इसको यूज किया गया है। इजराइल हमास संघर्ष जारी है, हम तो चाहते हैं कि बहुत जल्दी जो है ये संघर्ष थम जाए, लेकिन दोस्तों भारत जो है वो इजराइल के साथ में खड़ा हुआ है। लेकिन दोस्तों यहां पर निश्चित मानना आप जो है, चाहे इजराइल जीते चाहे दोस्तों हमास जीते, कोई भी जीते, अंत में मानवता इसमें हारने वाली है। रूस यूक्रेन वॉर मानवता हार गई दोस्तों, कितने लोग समाप्त हो गए। वही दोस्तों आपके इजराइल हमास हमास वॉर चल रहा है, इसमें भी मानवता हारने वाली है। हमास की दोस्तों गलती ये रही कि हमास ने इजराइल के जो फेस्टिवल था उस दिन उसके ऊपर अटैक कर दिया, और वही दोस्तों देखिए भुगतना पड़ रहा है हमास को। हमास की बहुत बुरी स्थिति है और भविष्य में और बुरी स्थिति उसकी होने वाली है। जो वो सोच रहा है ना कि ये देश सपोर्ट उसका करने वाला है, यकीन माना दोस्तों अंत में कोई भी सपोर्ट में खड़ा नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों इधर की साइड आपके इजराइल, अमेरिका, दोस्तों फ्रांस, ब्रिटेन, ये सारे पावरफुल कंट्री एक साथ में खड़े हुए हैं, ये अंदर होने वाला। तो बहुत ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, ऑल द बेस्ट आप सभी को। एक छोटी सी जानकारी आपके लिए थी, बाकी ध्यान रखना। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।